सो ये दिन स्टार्ट होता है सेवन जैन से, क्योंकि हम लोग उस दिन गए थे, छुट्टी थी, सैटरडे था, तो हस्बैंड और मैं गए थे गिफ्ट लेने Atharv के लिए। हमारी साइड से और नानी की साइड का गिफ्ट था, तो वो ले रहे थे। तभी अचानक से हस्बैंड की तबीयत ख़राब हो गई थी, तो मैंने कहा आप घर चले जाओ, मैं सब कर लेती हूँ। तो केक वेक बुक कराया, उसके बाद फिर बस रिक्शा लेके मैं भी घर निकल गई थी। मम्मी के यहाँ ही रुकी थी क्योंकि मुझे जाना था शाम को मार्केट, और वहाँ से बच्चों के लिए रिटर्न गिफ्ट लेने थे। देन घर आए तो थोड़ा लेट हो गया था, चाय वाय पी, खाना खिलाया सबको। उसके बाद मैं बैठ गई गाजर का हलवा बनाने। मैंने खाना नहीं खाया था क्योंकि मुझे भूख नहीं लग रही थी उस टाइम पे, क्योंकि चाय लेट हो गई थी। तो बस दिन के कढ़ी चावल थे वो खाए, ठंड इतनी लग रही थी। उसके बाद मैं बैठ के वापस से पैकिंग करने, बहुत ठंड थी यार। तो बस वही रिटर्न गिफ्ट मैं पैक कर रही थी सारे बच्चों का, क्योंकि उसमें काफ़ी टाइम लग जाता है यार पैकिंग वगैरह करने में ना। तो मैं थोड़ी देर के लिए कुछ लेने गई और ये मिस्टर शुरू हो गए अपना सब कुछ टॉयज़ वॉयज़ दिखाने के लिए। तो मैं ये रिंग्स लाई थी, तो इसने सबसे पहले निकाल के अपनी रिंग पहन ली है।
एक बात किया।
सो, अभी सब लोग सो गए हैं, मैं ही अकेली जग रही हूँ उल्लू की तरह। यहाँ पे साढ़े बारह हो चुके हैं और सब सो गए हैं, उनको सुला दिया था। और आप देख सकते हो कुछ मैंने लगाया नहीं है बलून वगैरह डेकोरेशन, क्योंकि ठंड लग रही थी, काम करने का बिल्कुल हिम्मत नहीं थी। बट स्टिल मैंने थोड़ा बहुत करके जो घर पे रखा था वो मैंने लगा दिया। बट ये जो आप देख रहे हो हैप्पी बर्थडे ना, वो मुझे कुछ जम नहीं रहा था। और थोड़े से बलून्स लगाए वॉल्स पे, और ये देखो ये गिर गया। हे एवरीवन, गुड मॉर्निंग। थोड़ी सी वॉइस लो होगी I know, but मैंने सोचा कि मैं आपको गुड मॉर्निंग विश कर दूँ। एक्चुअली अभी बज रहे हैं सात, तो आपको पता है मैं रात को आई थिंक दो बजे के आसपास सोई थी। सो एक्चुअली अभी हमें जाना है, तो vlog में अभी आपको पता चल जाएगा आगे कि हम कहाँ जा रहे हैं, आगे का क्या प्लान है। सो, मुझे लगता है कि मैं आगे ज़्यादा बात नहीं कर पाऊँगी vlog में, तो मैंने सोचा मैं मॉर्निंग में आपके साथ थोड़ी सी कन्वर्सेशन कर लेती हूँ, क्योंकि पूरा आ, मुझे ही हैंडल करना है और मैं ही हैंडल कर रही हूँ आई थिंक कल से, क्योंकि हस्बैंड की तबीयत जो है काफ़ी ख़राब थी। कल थोड़ी सी स्टेबल हुई है, बट मैंने ज़्यादा स्ट्रेस नहीं दिया कि लाइक काम भी मत करो ज़्यादा, कहीं ऐसा ना हो नेक्स्ट डे के लिए ज़्यादा तबीयत ख़राब हो जाए। सो या बस अभी मैं जाऊंगी फ्रेशन अप होने, उसके बाद तैयार होना है, जाना है, फिर मैं इनको उठाऊंगी और तब तक के लिए थोड़ा सा रेस्ट दे देते हैं क्योंकि अभी सात ही बजे हैं, तो अगर आठ बजे तक भी उठेंगे तो मैनेज हो जाएगा। उससे पहले मैं अपना सारा काम जो है वो फिनिश कर लेती हूँ। So yeah that's the update and yeah मिलते हैं बाद में थोड़ी देर में, तब तक के लिए गुड मॉर्निंग।
वाह कितना अच्छा है।
नहीं करना अभी, ओपन मत करना अभी, शाम को करेंगे।
हम्म? क्यों?
गिफ्ट केक कटिंग भी होता है ना?
तो मेरे को केक निकाल फिर।
नहीं अभी थोड़ी ना, सुबह सुबह, अभी तो शाम को आएगा केक।
काली नोड़ी।
हम्म, ट्रैक वाला।
अच्छा, जिसपे ऐसे चलती हूँ।
हम्म,
और ये छोटा वाला जो है, और इसके साथ तो एक नहीं है, ऐसे भी खेल सकते हैं।
ट्रेन। नहीं, इस पे कार। हम्म। तो जब तक ये लोग नहीं उठे थे मैंने अपना हेयर वॉश कर लिया था। ठंड इतनी लग रही थी तो बस चाय वाय पी, उसके बाद इसको दूध दिया थोड़ा सा। और ये सुबह से ही थोड़ा ना शिवरिंग जैसा लग रहा था इसको, कह रहा मेरे को शिवरिंग हो रही है एंड ठंड लग रही थी, तो बस इसको थोड़ा गर्म गर्म दूध वगैरह दिया, पैक करके बिठा रखा था। और मैंने भी गर्म गर्म चाय पी क्योंकि बहुत ठंड लग रही थी सर्द होने के बाद। तो अथर्व के लिए कोई पूजा रखी थी हमने उसके बर्थडे पे, हमने वो करने गए हम लोग, तो थोड़ा सा उसमें ठंड इसको मुझे लग रहा है ज़्यादा लग गई क्योंकि वहाँ पे हम लोग सुबह सुबह गए ना, दस ग्यारह बजे हमें पहुँचना था। तो बस पूजा करने के बाद हम लोग वहाँ से जल्द से जल्द फ्री होके आई थिंक सो एक डेढ़ बजे के आसपास निकल गए थे और वापस आए। वापस आने के बाद भूख लग रही थी क्योंकि सुबह से कुछ खाया नहीं था एंड हम लोग पहुँच गए यहाँ पे पाउच देते हुए डोमिनोज़, क्योंकि वहाँ पे हमें खाना था पिज़्ज़ा। ये पिज़्ज़ा के लिए भी बोल रहा था तो बहुत भूख भी लग रही थी, तो हम लोगों ने ज़्यादा ऑर्डर नहीं किया, जस्ट एक मीडियम पिज़्ज़ा किया था एंड रेगुलर पिज़्ज़ा किया था अथर्व के लिए। सो बस यही हम लोग ने शेयर करके खाया क्योंकि मम्मा को भी नुकसान देता है पिज़्ज़ा, तो हम हस्बैंड और मैंने भी यही खाया। बट मुझे स्टिल थोड़ी सी भूख लगी थी तो मैंने गार्लिक ब्रेड जो थी स्टफ्ड वो पैक करा ली थी घर के लिए। बट आने के बाद सीरियसली बताऊँ तो मुझे बिल्कुल टाइम नहीं मिला। बस उसके बीच का आपको कुछ रिकॉर्डिंग नहीं मिलेगी क्योंकि बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो गई थी। अथर्व को काफ़ी तेज़ फीवर हो गया था। देन हमने शाम को उसको दवाई देने के बाद इतना करा कि वो खड़ा हो पा रहा है अभी, तो उसका बस जल्दी से हमने केक कट करा। सात बजे के आसपास सब बच्चे आ चुके थे तो उनके साथ हमने केक वगैरह cut.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Atharv. Happy birthday to you.
तो बस सात साढ़े सात बजे का टाइम था एंड ठंड भी काफ़ी बढ़ी गई थी, तो सबने बस इसको केक वगैरह खिलाया। मैंने भी जो प्रिपरेशन करी थी उसमें मैं लग गई थी एंड यहाँ पर मैंने केक वगैरह खिलाया बच्चों को और सबने गिफ्ट वगैरह आगे डिस्ट्रीब्यूट किया। तो आगे आप वीडियो में देख लोगे। तो वीडियो एक्चुअली बनी नहीं थी, उसकी क्लिप्स हैं, पिक्स वगैरह होंगी तो वो मैं डाल दूँगी। यहाँ पे सब बच्चों ने इसको गिफ्ट वगैरह पकड़ाया तो हमने पिक्स क्लिक कर ली थी। हस्बैंड कर रहे थे क्योंकि मैं अंदर चली गई थी केक कट करने के लिए, बच्चों को देने के लिए। तो बस वहाँ पे जा कर के अभी हम केक डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे बच्चों को, जिससे बच्चे भी जल्दी फ्री हो जाएं क्योंकि क्या है ना, ठंड इतनी हो गई थी कि सब लोगों को घर वापस जाना था। वैसे तो सब आसपास के बच्चे थे, ज़्यादा बच्चों को मैंने बुलाया भी नहीं था और पड़ोस में तो इतना ही थे। स्कूल वाले फ्रेंड्स को मैंने ज़्यादा नहीं बुलाया क्योंकि घर में ही कर रहे थे। एंड uh, मैंने यहाँ पे स्नैक्स में बनाए थे चीज़ कटलेट्स एंड केक मैंने डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था। यहाँ बनी थी मैक्रोनी जूस वगैरह।
Hey everyone, so this is the last, मतलब लाइक मैं लास्ट कॉन्वर्सेशन आपके साथ कर रही हूँ बिकॉज बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हो गई थी आज के दिन में। जो vlog हम मतलब लाइक मैं चाह रही थी बहुत ही हैपनिंग सा हो, बहुत अच्छा हो, इसका बर्थडे बहुत अच्छे से जाए, बट अनफॉर्चुनेटली आज का दिन इतना अप्स एंड डाउन्स वाला गया ना एंड लाइक बहुत इमोशनल वाला भी हो गया था। सो, काफ़ी सारे इश्यूज हो गए। आई मीन लाइक चार दिन पहले हस्बैंड की तबीयत ख़राब हो गई थी, जिसकी वजह से बैक टू बैक सारे वर्क मैं ही कर रही थी, घर का, बाहर का, इसका जो भी लाइक डेकोरेशन, बर्थडे प्रिपरेशन थी। तो हम लोग काफ़ी एक्साइटेड थे क्योंकि 5th बर्थडे था, तो हमने सोचा था थोड़ा हैपनिंग सा रखेंगे, घर पे ही रखेंगे बट हैपनिंग होगा। सो सॉरी, वॉइस थोड़ी हैवी हो रही है इमोशनली, बट या काफ़ी सारी मैंने मतलब लाइक प्रिपरेशन सोच रखी थी घर पे, मैं क्या क्या बनाऊंगी, करूँगी, vlog शूट करूँगी, अच्छा सा कुछ यू नो। सो या सुबह तक ठीक था, आई मीन लाइक रात तक ठीक था, एंड उसके बाद सुबह से बहुत ही ख़राब सा हो गया। अथर्व की तबीयत ख़राब हो गई, देन मम्मी की सांस में प्रॉब्लम हो गई थी। सो मम्मा को भी अस्थमा अटैक आ गया था। केक कटिंग के बाद सडनली उनको बहुत ज़्यादा यू नो सांस चढ़ने लग गई थी, तो घबरा गए हम लोग। केक क्योंकि डिस्ट्रीब्यूट करने अंदर में किचन में थी एंड बाहर बच्चों ने बोला कि लाइक ऐसे हो रहा है आंटी। सो मैं भागी उस वक्त, मैं भी घबरा गई। उसके कुछ देर के बाद ही आई थिंक मुश्किल से एक आध घंटा ही अथर्व ने थोड़ा सा एंजॉय किया होगा अपना बर्थडे। उसके बाद इसको शिवरिंग स्टार्ट हो गई थी, फीवर स्टार्ट हो गया। नाउ ही इज़ सिटिंग, आपको मैं दिखाती हूँ। हो गया बर्थडे। तो अभी ये बिल्कुल ऐसे पैक बैठा है। मैंने सोचा कि मैं इसको एंड कर देती हूँ एंड जो आज का पूरा दिन का मेरे साथ हुआ है वो मैं आपके साथ शेयर कर दूँ, क्योंकि लाइक बहुत ज़्यादा मैं अंदर से लाइक डाउन हो गया था कि एक होता है ना, आप बहुत किसी चीज़ के लिए एक्साइटेड हो और सडनली ये सब चीज़ें हो जाएं तो थोड़े से आप हो जाते हो। सो बस यही था एंड uh, क्या ही मैं और आगे बोलूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा है। तो मैं आई थिंक यहीं पे एंड कर देती हूँ vlog को। जो भी कुछ थोड़ी बहुत क्लिप्स होंगी या यू नो लाइक पिक्स होंगी मैं वो ऐड ऑन कर दूँगी इसके अंदर, तो आप थोड़ा सा देख पाओगे vlog को। बहुत हैपनिंग तो नहीं हुआ जैसा होना चाहिए था, बट यार जो भी है vlog इज़ कॉल्ड के लाइक जो कि पूरे दिन का आपका रूटीन रहता है वो ही हम शेयर करते हैं, तो वही मैं आपके साथ शेयर करूँगी जो एक्चुअल में हुआ है आज मेरे साथ। पहली बार ऐसा कुछ हुआ है एंड मैं ऐसी चीज़ें एक्चुअल में vlogs वगैरह में शेयर करती नहीं हूँ अपना इतना पर्सनल, बट स्टिल ये बिल्कुल सडन एंड अनफॉर्चुनेट था मेरे इस आज के दिन में। सो यस, मेरे पास कोई वर्ड्स नहीं है बोलने के लिए, सॉरी। मैं व्लॉगिंग में इतनी अच्छी भी नहीं हूँ, बट या मैं vlog को एंड करती हूँ एंड सो सॉरी कि आपके लिए कुछ ज़्यादा मैं इंटरेस्टिंग नहीं कर पाई आज के दिन। बट या जो भी था मेरा आज का दिन मैंने आपके साथ शेयर किया। आई होप कि आप Support करेंगे एंड ब्लेसिंग्स देंगे कि सब ठीक हो जाए normal. And yeah that's it, bye, take care. And ठंड में प्लीज़ बच्चों को पैक करके रखिए, कहीं बाहर मत लेके जाइए। और या बाय गाइस, गुड नाइट।